जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय पुरुषोत्तम मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। पुरुषोत्तम मास महात्म्य के 9वें अध्याय की कथा को आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं। पुरुषोत्तम मास का पावन समय चल रहा है और पुरुषोत्तम मास हर 3 वर्ष के पश्चात आता है। और इस पुरुषोत्तम मास की विशेषता ये है कि इसके स्वामी श्री राधा कृष्ण भगवान जी हैं, श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी हैं। इस पुरुषोत्तम मास में जितना भी हम भगवान की भक्ति करते हैं उसका फल अनंत गुना होकर प्राप्त होता है। भगवान की भक्ति का फल 3 वर्ष तक चलता रहता है। आप सभी जानते हैं कि हम सब के जीवन में तरह-तरह की परेशानियां आती रहती हैं, दुख आते रहते हैं, कठिनाइयां आती रहती हैं, हमारे काम कई बार रुक जाते हैं, चारों तरफ से कई बार परेशानियां इकट्ठी ही आ जाती हैं। तो उन सब को दूर करने के लिए, दुखों को दूर करने के लिए, परेशानियों को दूर करने के लिए, अपने संकटों को दूर करने के लिए, अपनी मनोकामनाओं को पूरा करने के लिए कुछ ऐसा करना चाहिए कि जिससे भगवान प्रसन्न हो जाएं। क्योंकि भगवान प्रसन्न होंगे तो भगवान एक क्षण में हमारे सभी दुखों को दूर कर सकते हैं। और ये पुरुषोत्तम मास ऐसा मास है कि इस महीने में अगर हम थोड़ा सा भी भगवान की भक्ति करें, थोड़ा सा भी भगवान के मंगलमय नामों का जाप करें, तो उसका फल कोटि गुना होकर प्राप्त होता है। जी हाँ, उसका फल करोड़ों गुना होकर प्राप्त होता है। क्योंकि श्री कृष्ण भगवान जी ने स्वयं कहा है कि इस पुरुषोत्तम मास में जिसने भक्ति के द्वारा मुझे प्रसन्न कर लिया, उस प्राणी के सभी दुखों को मैं दूर कर देता हूँ, उसकी सभी मनोकामनाओं को मैं पूर्ण कर देता हूँ। तो आप सबसे निवेदन है कि पुरुषोत्तम मास में भगवान की भक्ति अधिक से अधिक करें, भगवान के मंगलमय नामों का जाप करें, भगवान का जो नाम आपको प्यारा लगता हो उसी नाम का जाप करें। भगवान के हर नाम में पूरी शक्ति भरी हुई है। लेकिन पुरुषोत्तम मास के स्वामी श्री राधा कृष्ण भगवान जी हैं, श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी हैं, इस बात को आप याद रखें। तो पुरुषोत्तम मास महात्म्य के 9वें अध्याय की कथा इस प्रकार है। देवऋषि नारद जी आज श्री नारायण भगवान जी से कहने लगे हैं कि हे भगवान, हे प्रभु, ब्राह्मण की वह पुत्री इसके पश्चात उस वन में आगे किस प्रकार रही, किसके साथ उसका विवाह हुआ और किस मुनि ने उसका विवाह संस्कार करवाया। श्री नारायण भगवान जी कहने लगे हैं कि पिता के शोक में डूबे रहकर इस प्रकार बहुत सा समय बीत गया। एक समय सहसा ही उस वन में महाक्रोधी दुर्वासा ऋषि उसके निवास पर आ पधारे और उसकी ये दीन दशा देखी है। उनका सिर महादेव शंकर भगवान जी की भांति जटाओं से ढका था। श्री कृष्ण भगवान जी अर्जुन से आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि ये दुर्वासा जी वही ऋषि हैं जिन्होंने तुम्हारी माता की पूजा से प्रसन्न होकर उन्हें देव आवाहन शक्ति प्रदान की थी। एक बार की बात है, रुक्मणी के साथ जाते समय मैंने उन्हें रथ में बैठा लिया था। मार्ग में दोनों को प्यास ने सताया। रुक्मणी ने अपने सूखे अधरों और तालु को दिखाकर मुझे जल लाने को कहा। मैं जल के हेतु पदाघात करता हुआ चला गया और प्रिया के प्रेम में निमग्न हो उसे भोगवती पुरी ले गया और रुक्मणी ने तृषा प्यास की शांति की। उनकी प्यास शांत हुई। महर्षि दुर्वासा का तत्क्षण महाक्रोध हुआ और प्रलय काल की अग्नि की भांति उठकर उन्होंने श्राप दिया कि हे कृष्ण, तुम सदा अपनी प्रिया के प्रेम में निमग्न रहते हो। तुमने उसके ही कारण मेरा तिरस्कार किया और वह अपनी श्रेष्ठता दिखाकर पानी पीती है, अतः तुम दोनों का वियोग होगा ही होगा। अनेकों तीर्थों के जल से जिनकी जटाएं भीगी रहकर जिनको सुशोभित करते हैं, ऐसे ही महान तपस्वी महर्षि दुर्वासा को उस ब्राह्मण बालिका ने देखा है। तब वह अपने शोक विह्वल मुख को ऊपर उठाकर ऋषि को नमस्कार करती हुई उठ खड़ी हुई और उन्हें अपने आश्रम में ले आई है। अपनी कुटिया में महर्षि दुर्वासा का अर्घ्य, पाद्य एवं नाना प्रकार के जंगली फल फूलों से आतिथ्य करके वह बालिका विनय करती हुई कहने लगी है कि हे महाभाग, हे मुनिवर, अत्रि गोत्र कुल के सूर्य, आपको मेरा नमस्कार है। आपके आगमन से मेरे भाग्य का उदय हुआ है। आज मेरे सभी व्रत सफल हुए, सभी पुण्य सफल हुए और मेरा जीवन भी सफल हुआ। ऐसे वचन कहकर वह बाला मौन होकर बैठ गई है। आतिथ्य से संतुष्ट और प्रसन्न महर्षि दुर्वासा उस कन्या से कहने लगे हैं कि हे पुत्री, तुझको धन्य है, तुमने पितृकुल का उद्धार किया है। यह सब मेधावी ऋषि की श्रेष्ठ तपस्या का ही परिणाम है। मैं कैलाश से तेरी धर्मशीलता जानने के निमित्त ही आया हूँ। अब मैं जल्द ही बद्रिकाश्रम को जाऊंगा। वहां श्री बद्री नारायण भगवान जी के दर्शनों की इच्छा से जा रहा हूँ। महर्षि दुर्वासा को संतुष्ट और प्रसन्न देखकर ब्राह्मण बाला कहने लगी है कि हे ऋषिराज, आपके दर्शन पाकर मेरा दुख का सागर सूख गया। आप जैसे परम महर्षि के दर्शन जिसको प्राप्त हो जाएं, उसके सभी दुखों का नाश हो जाता है। भविष्य में भी मुझे अपने शुभ की संभावना दिखलाई देती है। हे कृपालु, क्या आप इसके बारे में नहीं जानते? कृपा करके इस अग्नि से मुझे बचाइए। हे तपस्वी, शीघ्र ही मुझे उचित उपाय बताओ। मुझसे विवाह करने की कोई भी इच्छा नहीं करता। अब मेरा शेष जीवन कैसे बीतेगा? इसी भय के कारण मुझे नींद भी नहीं आती है, भोजन की इच्छा भी नहीं होती है। जीवन दुखों से भरा हुआ है। हे मुनिराज, अब तो मृत्यु के अतिरिक्त और कोई भी मार्ग मुझे नहीं सूझ रहा है। तो यहीं पर पुरुषोत्तम मास महात्म्य के 9वें अध्याय की कथा का विश्राम होता है। यही कथाएं हमें जीवन के दुखों से बचा सकती हैं। इन कथाओं को सुन सुनकर हमारा मन भगवान के चरणों में लग सकता है। भगवान ने स्वयं अपने श्री मुख से कहा है कि पुरुषोत्तम मास महात्म्य की कथाओं को जो सुनता है उसके सभी दुखों को मैं दूर कर देता हूँ। भगवान की वाणी पर पूर्ण विश्वास करके भगवान की कथाओं को सुनना चाहिए और इस पुरुषोत्तम मास में अधिक से अधिक भगवान की भक्ति करनी चाहिए। तो आज की इस परम सुंदर कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की पुरुषोत्तम मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय पुरुषोत्तम मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।